वाहिगुर्ची का खालसा वाहिगुर्ची की फते पंजाबी ओडियोबुक यूट्यूब चैनल सुन रहे सारे सरूतियानू मेरे मनिंदर कौरवलों प्यार परी साच रियका दुखिये मापुत पाग चौथा पन्ना नंबर अठासी तीजा कांड कलकत्ते तो तुर्णा उन्नी अप्रेल अठारा सो चुरंजानू महराज द्रीप सिंग वलाइत जानवास्ते कलकत्ते तो जहास्ते चड़िया बंगास मुंदर नू चीरदा होया जहाज इक पास से हिंद ते इक पास से काले पाणिया दे टापू छड़ि जा रहा सी एस सफर विच कोई खास कटना नहीं होई अधन आद रादिया खास थामा उत्ते महराजे नू इकी तोपां दी सलामी हुंदी रही मिसर विच मिसर विच महराजे दे सैर दा परबंध होया होया सी एक थे सकंदरिया ते काहिरा दोहां शायरां दी सैर किती काहिरा विच अमरीकन मिशन स्कूल वेख्या जिस विच यतीम लड़किया नू इसाई तरम दी विद्या पड़ाई जान दी सी फिर मसर दे मशहूर मुनारे वेख्या एक थे एह सुनके कि एह हिंदुस्तानी शह जादा है मंगतियां दी पीड उदाले आ होई जिना नू महराजे ने लोड अनुसार दांदता फिर माल्टा वेख्या एक थे वी सकंदरिया वांग इकी तोपां दी सलामी होई जब्रा लटर विच शाही सलामीता होई पर महराजा जहाजों उत्रया नहीं वलायत पुझना 1844 दे जून दे महिने दे अद्दा बीतन तक महराजा लंडन पुझ गया महराजे दे वलायत विचलैन वास्ते court of directors उचेच्चा मकान बनवा रही सी ओहो जे त्यार नहीं सी होया इस वास्ते महराजे नू मवारट दे कलेरज होटल विच ठैरना पिया महराजे दा लबास वलायत दे वड़े वड़े आदमी महराजे नू मिले उस दा सुन्दर रूप ते मिलन सार सुबा आवे के साब बड़े खुश होई महराजा एथे वी देशी लिबास पैंदा से इसाई होके ते वलायत विच जाके वी उसने अपनी पंजाबी पुशाक नहीं सी छड़ी उहो रेशमी कुड़ता ते उपर सुनेरी कामवाला कोट पैंदा से सिखावरगी पाग दे उते हीरियां जड़ी कलगी लोंदा से गाल विच हीरियां ते मोतियां दीत लड़ी माला पांदा से उहो हार था राज महल ते कोट आफ डारेक्टर्स विच वी एसे लिबास विच जांदा से पिछे जहे उहो अंग्रेजी टांग दे कोट पतलून वी पाउन लग पया सी पर उसने सिखावरगी पाग आखर उमर तक नहीं त्यागी ते एहे उस दी पाग डलोजी दिया अक्खा विच कंडे वांग रटक दी सी बाई अक्तूबर 18 सुचरंजा नू डलोजी लिखदा है उस दी पागडी ही उस दा वड़ा पारा कौमी निशान है उसनू पाग नू दूर कार देओ फिर ओदे स्रीर विच सिखीदा कोई परगट निशान नहीं रह जाएगा महराजे दी रैनी बैनी महराजा केस कटाके ते इसाई बाण के वी कलगी वाली पागी ही बांदा रहा सी ते दुजी सस्त बचपन तो ही इसाईया विच रहंदा होया ते यूरोप दे मुलकां विच चाली वरे उमर दे कट के वी उह शराब तो बचया रहा लेडी लागिन मांदी है कि उसने उमर पार शराब कदे नहीं सी पीती खाने विच वोवे देशी नाड़ों देशी चीज़ां वदेरे पसांद कापदा सी मलका ते दलीट सिंग मलका विक्टोरिया ने दलीट सिंग नू अपने महल विच प्रती पोजन दता महराजे नू वेक के मलका ते उस दा पती प्रिंस अलबर्ट बड़े खुश होय दोहा ने महराजे दा हदो वाद आदर कीता मलका ने महराजे दी आदम का द तस्वीर खिचौन वास्ते केहा जिसनू उह बड़ी खुशी नाड़ मान गया तस्वीर खिचवन दा परबंद बकिंगम पैलस विच होया जिते महराजा सतवारे विच दो वार जानदा हर वार मलका ते प्रिंस अलबर्ट महल विच होंदे जो महराजे नू बड़े सतकार नाल मिल दे ते उस नाल कई तरादियां गलां कर दे रेंदे एस तरह इना विच चंगा मेल मिलाप हो गया इना दिना विच ही मलका वलो डाक्टर लॉगिन नू सर दा खिताब दता गया महराजे दा दरजा वलायत विच यूरोप दे शहजादियां बराबर मन्या जान्दा सी जदो एस गल्दा आम लोका विच अलान किता गया ता महराजे वलो इक शांदार प्रती पोजन्दा प्रबंद किता गया कोहिनूर ते महराजा वलायत विच महराजे नाल कदे किसे कोहिनूर दी गल कथ नहीं सी कीती जदो हू मलका दे महल विच जान्दा सी लेडी लॉगिन सदा नाल हूंदी सी एक दिन मलका ने लेडी लॉगिन नो पुछया महराजे ने कदे कोहिनूर बाबत कुछ पुछया है उस बाबत उने कदे अफसोसता नहीं कीता लेडी लॉगिन ने उत्तर दता हिंद विचता कई वार उहो हीरे दियां गल्ना कारदा हुंदा सी पर जदो तो वलायत विच आया है कदे नान नहीं लिया मलका ने पक्की कीती गल बाती महराजे दे दिली पावादा पता करना ते पुछना की उहो कोहिनूर वेखना चौंदा है दुजी मुलाकात विच मैंनू सब कुछ दसना इक दिन महराजा ते लेडी लॉगिन रिच्मंड पाक विच कोड़ेयां उत्ते सैर कार रहे सन गल्ना बाता कारदियां कारदियां लेडी लॉगिन ने पुछिया महराज की कोहिनूर फेर वेखना चौंदे हो दलीप सिंग ने किया हाँ मैं एक वार अपने हाथ विच लैके वेखना चौंदा हाँ लेडी लॉगिन क्यों? किस वास्ते? दलीप सिंग मैं एक वार अपने हथी मलका दी पेटा करना चौंदा हाँ जदो एहद नामे राही मेथों को ही नूर लेया गया सी उदो मैं अजे बच्चा सा ते हुण मैं काफी वड़ा हां ते सब कुछ समझदा हां अगले दन लेडी लॉगिन ने सब कुछ मलका नू जादसेया एक दन दलीप सिंग बैठा तस्वीर खिचवा रहा सी मलका ने कोहिनूर मंगवाया ते सहज नाल दलीप सिंग दे हाथ ते जातर रिया महराजे नू से सारी गोंददा पता नहीं सी अचनचेत उसने कोहिनूर अपने हथा विच डिठा होर कोई बंदा हुंदा ता शायद उसने मांदी की हालत हुंदी पर दलीप सिंग उसे तरह शांत चित उसनो उल्टा के वेखता रहा मलका ने पुछिया आप इसनो पछान दे हो दलीप सिंग ने बारी कोल जाके इसनो चंगी तरह वेखिया ते उत्तर दता हाँ एह कोहिनूर है चमकता अग्गे नालो वाद गई है पर पहला नालो छोटा हो गया है फिर बड़े आदर नाल उसने कोहिनूर मलका दी पेटा कीता ते चुप चाप अपनी था जिते बेठा तस्वीर खिचवा रहा सी ते जा बेठा उदे चेरे उते कबराट जा अफसोस दा कोई निशान नहीं सी मलका दे शहजादिया नाल दलीप सिंग दा मेल वाद गया बहुत वारी महराजे नू प्रेती पोजन दे जान दे सन ओहो आसबोन वच मलका दे प्रिंस कंसर्ट नू मिलन गया महराजे दा अधर ते डलहोजी नू साड़ा इहे फोका अधर वेक के वी डलहोजी सहार ना सकया ते सहार दा वी कमें ओहो नहीं सी चौदा के जिस महराजे नू उसने बड़ी बे रैमी ते बे इंसाफी नाल तक तो ला के तुएं दा फकीर बना अधता सी उसनो वलायत दी मलका ते शहजादे नाल बठाके खाना खौँ ओहो बाई अक्तूबर अठारा सुचरंजा नू लिखदा है एहे चंगा है कि महराजे दे शाही कराने दा मिलाप औस बोन विच चंगे समे होया पर में नू डार है कि नित वाददा रसूख उसनी ओन वाली जंदगी वास्ते लाबदाएक नहीं होवेगा जेहो वलायत विच ही रहे ते उत्थे ही मार जाए ता सब अच्छा है पर जे उसने हिंदुस्तान विच वापस ओना है ता जिस्दा वलायत विच एन्ना आदर किता जानदा है जो उत्थे मलका ते शहजादियां दे नाल बै के प्रिती पोजन छाकदा है उहो एक थे अपनी पदवी ते शान विच तब दिली वेक के निराश होवेगा क्योंकि हिंदुस्तान विच जदो उसनु वाइस राय दी मुलाकात वास्ते हाजर होना पवेगा ता उसनु वाइस राय दी दहलीज उत्ते जुत्ती लोनी पवेगी ते एहे कुछ जुरूरी करना पवेगा ता उहो इस कामनु पसांद नहीं करेगा प्रिंस ओफ वेल्स प्रिंस एलफ़र्ड ते दलीप सिंग विच प्यार दे चठी पत्तर शुरू हो गई सान उना आपस विच अपने फोटो वटाए सान तेक दुज्जे दे जनम देन उत्ते मितराने वज्जों तौफे पे इजी जान दे सान महराजे दे जनम उत्ते मलका वी तौफे काल दी हुंदी सी पारलियमेंट विच वी महराजा मलका दे कोड़ बहिंदा हुंदा सी लाड हाडिंग ने महराजे नो अपने कार बुला के प्रती पोजन दता फिर कुश समय वास्ते ओह स्कॉटलेंड विच सैर करन गया इडन बर्ग विच ओह लाड मार्टन दे कार रहा वापस मुड़दा हुया याक शायर विच सर चार्ल्स वुड़ दे कार हिकल्टन हॉल विच महराजा एक हफ़ता रहा युनिवरस्टी विच दाखल हुन दी आग्या ना मिली वलायत पुजन उते कंपनी वल्लों पहिला कोश चर विंबर्डन विच ते फिर रोहेप्टन विच महराजे नू निवास दिता गया इथे उसने युनिवरस्टी पास करन दी इच्छा परगट कीती पर सरकार हिंद वल्लों इस दी आग्या ना मिली डलोजी ता पहला ही महराजे नू उच्छी विद्या देंड दे विरुद सी, फतेगड विच्वी उसने सगालते तराज कीता सी, वलायत विच्वी उह महराजे दा युनिवरस्टी दे स्कूल विच दाखल होना ना मन्या ते बहानना इह कीता की ना जानिये महराजे नू स्कूल विच कदे मार पवे ता सरकार हिंद इह दुख सहार नहीं सकेगी लौगिन ने महराजे नू समझाया की युनिवरस्टी विच दाखल होनाल उस दी उच्ची पदवी ते शान विच फर्क होनदा है ते गॉर्मेंट नू इह परवान नहीं परहरानी दी गाल है की मलका ने अपने पुत्तर उस वेले ओक्सफोर्ड ते कैम्बरज उनिवरस्टी विच दाखल कराय सान एथे महराजा जर्मनी फ्रांस ते इतली दियां बोलियां पड़दा सी रोहेटन विच रैंदियां होया ओहो पर्थ शायद विच शकार खेड़ मेंजीज एथे कुछ चिर वास्ते महराजे ने कैसल मेंजीज कराय ते लेलिया जिन्ना चर एथे रहा उसकोल परौनेया ते शकारियां दी पीड लगी रही पंजाब विच ते फिर फतेगड विच वी उहो बाजा नाल शिकार खेड़दा हुंदा सी ते एहा टड़कदा सी उहो लिखदा है बाजा नाल शिकार खेड़दा शौंग निरोल सिखी सुबा है सिख बाज बौते रख दे संग बंदशा हटाओ ते पैंशन दा हिसाब देओ परौवाल दी सुला नुसार चार स्टंबर 1844 इश्वी नू महराजे तो सारियां पबंदियां ह लौगिन नु केहा हिंदी कानून अनुसार मैं हुन जुआन हो गया हां सो मेरे कार्तों सब बंदशा हटा दतियां जान। में नू अपना पर बंद आप करन दी आगया मिल जाए ते सुला अनुसार कट तो कट चार लाख दा हिसाब मेरे हथा विच दता जाए। महराजे दे आखनों ते लौगिन ने डल्होजी नू लिखिया जिसदा डल्होजी ने कोई तसली बख्ष उत्तर ना दता। दलीप सिंग दो साल वास्ते विलायत गया सी समापूरा होन पिच्छों उसने हिंदुस्तान मुड़न दी आगया मिली। दसंबर 1856 इंगलेंड तो महराजा तुरिया उस दे नाल लौगिन लेडी लौगिन ते महराजे दा दोस्त रौनल्ड लेजली मैलवल सी। इह फैसला सी के महराजा गुप्त तौर ते मिस्टर लौगिन नाम राख के सफर करी। इटली विच काड़ा शहजादा। पुरातन टांग अनुसार सामान अपनेया छकडेया ते लाध के इह पाटी तुरी। पहला पड़ा मार्शेल्स विच कीता एथो अग्गे रूम सागर दे कंडे कैनस पुझे। एथे दो जन्वरी 1857 तो पहला जा पुझे साम। एथे एक अनोखी कटना होई। इक कार लागन आद बुलाए होए रूटी खान गए पर महराजा ना गया। कारवाली महराजे दे ना ओनुते अफसोस कार रही सी जा उस दी छोटी लड़की लेडी लागन दे कोल आके पुझे लगी की महराजा साच मुझे कारा है। एहे सुनके कारवाली बड़ी शरम शार होई। ते लड़की नु कूरी वट के कैन लगी ते नू की ने दस्याए। ता लड़की ने पोले पाही कह दता तुसी जो सवेरे कारे महराजे दियां गल्ना कार दे सी। एहे सारी कहानी महराजे नु सुनाई गई ता उसने छोट लड़की नु कोर साथ के उसनाल हास देयां गल्ना बाता की तियां लड़की बड़ी खुश हुई ते कारजा के कैन लगी महराजा काड़ा नहीं लोक एमे केंदे ने ओहो बौस होना है। रोम विच कैनस दे नेड़े तेड़े पहाड़ियां दी सैर करके ओहो फिर अगां तो रे ते उन्नी जन्वरी तो पहला जनोवा पुझ गई एथो दियां मशुहूर थावा दी सैर करके फ्लौरेंस पुझ जो खास कर वन सवन्ने फुला करके मशुहूर है। एथे कुश्पत वन्तियां बंदयानों मिल मला के मशुहूर शहर रोम पुझ एक दिन एथे पोप दी असवारी जांदी वेखी जिसनों रोम दे लोग गोड़ियां पार होके इसलाम कार दे सां। रोम विच महिना को रहे एथों दे खास-खास था पोप दा महल, पार्लिमेंट कार, गरजे, लेक्चर हाल, थेटर, ते फोटोग्राफ रांदे मूरत कार, स्टूडियोज वेखे, ते लेक्चर ते राग सुने। पॉम्पे दे खंडर, बारा मार्च नू रोम तो तुरे, ते सहज सहज नेपल्स जा पुझे, एथे विक्टोरिया होटल विच ठेरे, एथों ही पॉम्पे ते हर कुलेनियम दे मशुहूर खंडर वेखे, एक पास समुन्दर ते एक पास से उच्चा जवाला मुखी, विस हर कुलेनियम, शेहर बड़ी शाननाल वास्ते सां। एक दिन एसे जवाला मुखी, विसूवियस विच्चों इन्नी बल्दी राख निकल के एस पास से पई, जिस थले दो में शेहर दबबे गए, कुग वास्दे शेहर, सुंदर अटारियां, ते रमनीक सेर गहां सब सुआ दे टेर विच बदल गईयां, एथो तक की बाकी दुनिया नू याद वी ना रहा, की एथे वी कदे कोई वस्तों सी, कई सदियां पिच्चों, इकेरा, नेपज शेहर वास्ते, पानी दे नलके दबबन ली खुदाई कार देयां, दबबी होई वस्तों दे कुछ निशान मि ते सहज सहज दो में शेर कड ले गए, छता तो बिना मकान खले ने, उच्चे सदे थम, बारा दरिया, महल, अदालता, पत्थर दियां, मूर्तियां, दुनिया दे मशहूर अचंबयां विच्चों एक है, जो बीतियां जंदियां दी रह चुकी याद है, चौवी लगोरन तक स्टीम ना चलन वाला छोटा जहाज उते गए, ते फिर फ्लोरंस ते बलोगना राही, पाड़ा पुझे, इथो रेल राही, पेली अप्रेल नू वीनस अपड़े, दो कु हफते इथे रह के फिर पाड़ा विच आए, इथे महराजा कुछ दिन बमार रहा, वी अप्रेल नू बरेसिया पुझे, बाई अप्रेल नू मिलान ते पहली मई नू तूरन आप पड़े, वापसी उते छे मई नू जनीवा पुझे, इथे पांज दिन रहे, ते फिर सहज सहज वलायत नू मुड़ पए, अंत इसे महिने इंगलेंड पुझ गए, अवद राज जब्द इनना फर्क क्यों, वाज़ दली कल्ले वास्ते 15 लाख सालाना, ते मेरे ते मेरे परवार ते नोकरा वास्ते 4-5 लाख 9 दसंबर 1856 दी चठी कोर्ट ओफ डिरेक्टर्स दे परदान, ते मीत परदान नू चठी लिखी हिंदुस्तान दे कानून अनसार मैं जुआन बालग हो गया हां, होन मैं अपना प्रबंध आप करन्दा हाक दा रहां, ते खाहश मंद वी अगले एक्टुबर विच मेरे हिंदुस्तान तुरंतो पहला, मेरी ओन वाली जंदगी ते पदवी वारे हर गालदा साफ साफ फैसला हो जाना चाहिदा है मैं बेंती कारदा हां कि आप अपनी पहली फुर्सत विच एह मामला कोर्ट ओफ डिरेक्टर से ते आन विच लियाओ, ताकि गवर्नर जेनरल नूँ अपना फैसला देन वास्ते काफी समा मिल जावे मैं आस रखदा हां कि मेरी ओन वाली जंदगी दे प्रबंद बारे फैसला करनवे ले उना गल्ला दा खास ते आन रख्या जावेगा, जिस हालत थले मैं सरकार अंग्रेजी दी रख्या विच ले आ गया सा दास साल दी छोटी उमर विच मैंनू पंजाब दा तक्त छड़न वास्ते केहा गया सी मैं अपने उस समेदे वजीर बजूरगा दी सला ते उपदेश नाल उख शर्ता मन लें जो सरकार हिंद ने मेरे उत्ते लाइं क्योंकि उना हलातां विच उसाब नालों चंगियां ते लाब दा एक दसियां गया सा मैं सरकार दी राख्य विच रख्या गया ते मेरी रहायश उत्ते कुछ बंदशा लाइं गया मैंनो उना दा कोई अफसोस नहीं पर हुन मेरे बदले हुए हलात विच उहो दुखदाई पर देथ हुंदिया हाँ खास कर आमदन जो मेरे हिस्से होंदी है जे एहद नामे दे अक्री अर्थ लए जान ता जिना वजीरा ने मेरे वल्लों एहद नामा किता सी उना ते उना दे कराणया नाड़ो मेंनो ते मेरे खांदान नो कट लाब है मैं आस रखदा हां कि मेरे ओन वाले जीवन दे निर्बाले मेरे सब हालात ते मेरी पदवी दा ख्याल रखके मेरे मामले ते नमे सिरेओं विचार कीती जावेगी ते जो गुजारा मेंनो दिता जावेगा उह मेंनो जदी दर्जे ते वर्तमान पदवी दे खर्चा मताबक पूरा ते लाबवन्द होवेगा इस दा उत्तर महाराजे नो रोम विच मार्च 1857 नो मिलिया उपरली चिठी दा उत्तर इस्ट इंडिया हाउस उन्नी फरवरी 1857 मेंनो जवाब लिखन दा हुकम होया है कि इंग लैंड विच रैंड समे महाराजे दे विहारतों कॉर्ट ओफ डिरेक्टर्स पर सन है सो आप जीदी रहाइशतों बंदशा हटाऊन नो तियार है कॉर्ट ओफ डिरेक्टर्स सरकार हिंद पासों पुछ करेगी के एहद नाम में विच नियत रकम आप वास्ते आप दे खांदान ते बाकी अधिकारियां वास्ते हुन ते ओन वाले समें विच किस हिसाब विच वंडी है सरकार हिंद वल्लों उत्तर ओन ते आपनू पता दिता जावेगा गदर मई 1857 इश्वी विच इंगलेंड पुझ के महराज नू पता लगगा कि अजे तक उस दी चिठीदा कोई उत्तर नहीं सी आया इस ते लने उस ते दिल विच बेचैनी पैदा कर दती उहो लिखन वाला ही सी जा जून विच वलायत विच खबर पुझी के दिली मेरिट लखनव आदी थामाते सिपाईयां ने गदर कर दता है इस वास्ते महराजे ने अपना मामला कुश समय वास्ते मुल्तवी कर दता निपोलियन तिज्जा ते इस ती राणी इंगलैंड गए जित्थे मलका विक्टोरिया ने महराजे नाल जान पशान कराई निपोलियन दी राणी महराजे नू मिलके बहुत खुश होई जिंदा नू बनोटी चिठी नवंबर 1856 इश्वी विच किसे ने दिलीप सिंग दे नाम हेठा महराणी जिंदा नू चिठी लिखी जिस दा मतलब तोखा दे के महराणी तों पैसे ठगना सी ओह चिठी निपाल दरबार विच फड़ी गई जो पिछों सरकार हिंद ने वलायत कोट ओफ डिरेक्टर्स नू पेज दती कोट ने परतालकर नवास्ते लौगिन नू दती जिसने उस चिठी नू चूठी फर्जी जाली मन्या एस तरह इह गल इते मुकी निहेमिया गोरे हत चिठी इस कटना ने महराजी दिदल विच महराणी दा हाल जानन वास्ते इक नवा फिकर ला दता असल विच जद उसनू मा नालो वी छोड़या गया सी उस तो पिछों उना दा चिठी पत्तर सरकार ने प्रवान नहीं सी किता जलो जनवरी 1877 नू पंडत नहेमिया गोरे हिंदूस्तान नू ओन लगा ता महराजे ने महराणी जिंद कौर दे नाम चिठी दती ते उसनू पक्की कीती के ओहो आप नेपाल जाके एहे चिठी महराणी नू देवे हिंद विच आके नहेमिया गोरे आप ता निपाल ना गया पर उने चिठी एक उदासी संथ मनी राम हत महराणी नू पे इदती लागिन एह नहीं सी चौंदा की जिंद कौर कदे वी इंगलैंड विच आवे जा महराजे नू मिले सो ओने ती जनवरी 1857 नू पिछो नहेमिया गोरे नू चिठी लिखी की आप जाके राणी नू कहो महराजा चौंदा है की जिंदा नेपाल विच्छी रहे ओदे वास्ते इस तो चंगी था कोई नहीं नहेमिया गोरे दे सफर खर्च वास्ते लौगिन ने कुश रुपए वी कर ले अगो नहेमिया गोरे ने 26 फरवरी नू उत्तर लिखिया की लौड कैनिंग ने मेरे जान दी आगया नहीं दती पर जिंदा नू रेजडेंट राही साब हाल पुचा दते गई हन उसने वी दस्या की अगए किसे आदमी ने इस तरह दी चिठी पत्तर दे बहाने जिंदा कोडों कुश रुपए ठाग ले हन फतेगड लुटे आगया दलीप सिंग कैसल मैंजीज विच फोटोग्राफी दा अबे आसकारदा सी जासनों फतेगड दी पूरी खबर पहुंची के बलवईया ने ओदा माल असबाब लुट लेया है ते कार साड़ दता है नान ही सब नौकर चाकर कतल कर दते हन ओहो दो साल वास्ते वलायत गया सी इस वास्ते सब कीमती सामान फतेगड ही रहा जिस दी राखी वास्ते सारजन्ट इलियट थापया गया सी बलवईया ने इलियट नू सने बाल बच्चियां दे कतल कर दता वाल्टर गाईज महराजे दा पुराना अंग्रेजी मास्टर ते बाकी दे सब अंग्रेज भी मारे गए कारा शहजादा दिलीप सिंग नू वालाईत विच कारा शहजादा बलैक प्रिंस केंदे सन इकेरा एक ओपरा आदमी इहा वेखन आया वो वेख के बड़ा हैरान होया ते कैन लगा शहजादा कारा नहीं है लोक एमे केंदे हन अगस्त 1857 विच लॉगिन ने सर जेम्स मैलवल तो पुछिया कि महाराजे बाबत हिंदुस्तान विच्चों कोई उत्तर आया है जा नहीं नारही लॉगिन इस लादती के महाराजा हमेशा विलायत विच्ची रहे ता चंगा है जे कोर्ट आफ डिरेक्टर्ज उसनों विलायत विच्च कोई जागीद दे देवे ता हिंदुस्तान दी था उह विलायत विच्च ही अपना कार बना लवेगा क्योंकि इस वेले उस दे ख्याल थिर नहीं तेहो अपने बाबत पकी तरह नाल कुछ नहीं सोच साकदा जो उस बाबत तजवीज कार देऊंगे उहो उहो मान लवेगा उपरली राय अनुसार हैदटन ने एक वार महराजी नु केहा कि आपनू लंडन विच जैस दे लागे कोई चंगा महल खरेदना चाहिदा है अगो महराजी ने उत्तर दता कि मैं अपनी बाबत आप सोच साकदा है इस गल तो पता लग सकदा है कि उस दे दल विच उस वेले किनिया को गला आउंदिया होन गिया शेहजादी दा विया जनवरी 1818 विच मलकादी शेहजादी दा विया होया जिस उते मलका दा बुलाया होया महराजा भी गया ते यथा शक्त कीमती तौफे शेहजादी वास्ते ले गया मुलग्रेव कैसल व्याद तो वेला होके महराजा साडीनिया विच शिकार खेड़न गया पिछों उस वास्ते मुलग्रेव कैसल किरायत ले आ गया क्योंकि मियाद पुरी होनु ते कैसल मैंजीज छाट दता गया सी शिकारत वापिस आके महराजा मुल ग्रेव कैसल आवस्या बंदशा हटियां ते नमास कत्तर उनती दिसंबर 1867 नू कोर्ट ओफ डिरेक्टर्स ने महराजे नू लिखिया कि उस तो हर तरांदियां बंदशा हटा दतीयां गया हन ते उसनू बालग मान लेया गया है हुन महराजे नू अपना परबंद आप करनदा दिकार है इस वेले महराजा हिंदी बालग नालों ते न साल ते अंग्रेज बालग नालों एक साल वड़ा सी पता नहीं वेले सिर्पाबंदियां ना हटोंड विच इन्नी बे कानूनी क्यों वरती गए उन सरकार वलों लागिन दी तनखा बांद कार दती गई ते उसने बड़े मारदे जीना 27 फरवरी 1868 नू महराजे दे 99 सकतर कावड दे हवाले हिसाब किता लागन दी सत प्रस्ती मुकी महराजे दा रख्यक गाडियन शिप्तों हटना लागन वास्ते बादशाही छड़न दे बराबर सी क्योंकि 9 साल तों ओह महराजे दे तननाल मौजा उड़ा रहा सी इस गालनू 19 मई 1854 विच ओह आप भी मानदा है जेब महराजे दी ते हाथ लागन दा सी जिमें दिल किता खर्च करी गया जिसनों दिल चाहे इनाम वी दुआ दे वे ते जित्थे जी चाहे दान वी करा दे वे जद ओहो एस ओदे तो हटन लगा ता अपने वास्ते वी गफा लोन दी सुझी उसने अपने वास्ते महराजे कोडों कुछ सालाना लिखवा भी लेया परगट एही कीता कि 9 साल दी नौकरी विच मैं अपने बाल बच्चे वास्ते कुछ बचा नहीं सकिया इस वास्ते महराजा खुशी नाल में नू इह कुछ देना 14 है महराजे कोडों कोड ओफ डिरेक्टर्ज नू खात भी लिखवाया गया कि कमपनी मेरी पैंशन विच्चों लोगिन नू 833 रुपए 5 आनने 4 पाई माँ वाद देन दी रहे जिस दे उत्तर विच कमपनी दे सकतर ने 10 मार्च 1858 नू लिखिया कि लोगिन महराजे कोडों कुछ ले नहीं सकता इस तरह लोगिन विचारे दा बनेया बनाया काम रह गया अपरैल विच लोगिन ने कमपनी दी नौकरी तो अस्तीफा दे दता ते फिर दरखास्त कीती कि जो कुछ महराजा में नू दिन दा है मिलना चाहिदा है पर अफसोस कमपनी दे परदान करमचारी फेर वी नमने हिंद कमपनी हत्थों बादशानू दो अगस्त अठारा सुठ बन जानू हिंदोस्तान इस इंडिया कमपनी कोडों सरकार बरतानिया ने ले लेया इक वार महराजे नू मिली सी पर जुलाई अठारा सो अठावनजा तो ता ओह लेडी लॉगिन दी रख्या विच दती गई इस वास्ते महराजे ना मिलाब कुछ वाद गया लेडी लॉगिन ते डाक्टर लॉगिन मुद्दत तो चोंदे सान की महराजा कुर्ग दी शहजादी नू अपनी राणी बना आलवे लेडी लॉगिन ने हुन कई वार महराजे नू इस गालदे इशारे कीते आंत स्तंबर 1868 विच महराजे ने अपना पका इरादा दास दता की मैं कुर्ग दी शहजादी विक्टोरिया गोर्मा नाल व्या नहीं करोना शिवदेव सिंग नू जागीर शहजादा शिवदेव सिंग ने महराजे नू लिखिया की मैं अपनी मा दी पैंशन ते गुजारा कारदा हां हकूमत नू आख के में नू कुश जागीर दुआओ ता जो मैं व्या करा सकां महराजे दे आखन वेखन ते शहजादे नू नवंबर 1858 विच आठ हजार सालाना जागीर दे दती नवंबर 1889 विच दलीप सिंग ने लागिन नू अक्तियार दते कि ओहो गौर्मेंट नाल उस दा हिसाब करे पर गौर्मेंट ने लागिन नू महराजे दा मुक्तियार मननतों ना कर दती हिंद नू जाना दसंबर 1860 विच महराजे ने हिंदुसान जान दा बंदोबस कार लेया जान दे दो कारण सांग एक शेर दा शिकार करना ते दुज्जा महराणी दा सरकारी इलाके विच रैन दा प्रबंद करना इस वेले महराजे अपनी मानू मिलन वास्ते बेबल होया होया सी उह पंजाब विच जाके अपनी जनम पूमी ते लहौर ते गुरु राम दास दा पवित्तर अस्थान शिरी अमरे सर्वी वेखना 14 सी जिनादा जेकर उह किताबां विच पाड़दा सी गवर्नर जेनरल दी चिठी पुजी महराजा हिंदुस्तान विच आ साकदा है पर पंजाब विच नहीं जा साकदा ओह अपनी मानू वी मिल साकदा है ओह अन्नी हो चुकी है महराजा कलकते महराजा जन्वरी दे अखीर अठारा सो काट विच कलकते पुजा जहाजों उत्तरन ते इकी तोपां दी सलामी होई कलकते विच ओहो स्पैनिश होटल विच उत्तरया जन्वरी अठारा सो काट नू लौगिन ने अपने ना दाएक होर मुक्तार नामा बना के महराजे दी सही वास्ते कलकते पेजिया महराजे ने सही पादती पर गौर्मेंट ने एहे ना मंजूर कारतता तलीप सिंग दा कलकते ओना सुनके उस दे बहुत सारे प्राणे देसी नोकर उदाले आ कठे होए ते रंग रंग दे सवाल पुछन लगे शहजादा शिवदेव सिंग वी एठे आ के महराजे नू मिले आ दो में चाचाप तीजा चिर पिछों विचडे मिले जिन्दा ते जंग बहादर पिछले कांड विच असी पड़ आए हां कि महाराणी जिन्दकौर नू निपाल दरबार ने आस्रा दता ते वी हजार रुपे सालाना पैंशन ला दती सी अमली तोर ते जिन्दा इठे कैदन सी हुन निपाल दे राना जंग बहादर नू जिन्दकौर दा इठे रैना पार परती थो रहा सी ओहो किसे ना किसे बहाने महाराणी तो खला सी पौनी चौदा सी तां कि उसनू वी हजार सालाना देना ना पवे सो उसने महाराणी नू हुकम दे दता कि जे उहो एक वार नेपाल चौँ बाहर गई ता मुड के आसरा नहीं दता जावेगा दिलीप सिंग ने कलकते ओंदियां ही अपनी माता नू लैन वास्ते आदमी पे एई दते जिस पुत्तर दी याद विच जिन्द कौर ने रो रो अखांदी जोत गवा लई सी इस वेले उहो बिलकुल अनी हो चुकी सी उस दा ना सुन दियां सब कुछ पुला के उसनू मिलन वास्ते त्यार हो पे जांग बहादर वल्लों फिर तागना किती गई के जे महराणी ने एक वार नेपाल दी हदों बार पैट तरया ता फिर वापस एई थे नहीं आ सकेगी ते ना ही नेपाल दरबार वल्लों उसनू कोई गुजारा दता जावेगा इद्रो महराणी नू जवाब मिल गया तिसरकार अंग्रेजी वल्लों किसे सहायता दी आस नहीं सी फिर वी ओह कलकत्ते नू तियार हो पई अपने पुत्तर नू मिलन बदले ओहो इन्नी बेवस हो चुकी सी के जे इस बदले उनू कहीं जनम दा दो जखवी सामने नजर आउंदा ता ओहो पिछे ना हट दी जिन्दा कलकत्ते नू दुखिया महराणी कलकत्ते नू तुरी जा रही सी उदे मान विच कहीं ओंदियां सान ओहो दिल ही दल विच सोच दी दलीप तु नवा कूँ महिन्या दा सैं जद तेरे पिता जी पर लोक सिदार गए तेरे चन मुखडे दी पल पारदी मुस्कराहट वेखन बदले मैं उमर पारदा रंडेपा परवान कार लिया तु पंजा वरियां दा सैं जद नसीब ने तेनू महराजा बना दता मैं हत्थी कलगी लाके तेनू खासा राजदे तक्त ते बैठन वास्ते कल्या कार दी सां उदो मैं ही पंजाब दी महरानी सा, उदो सुफने जिनने सुखनू पाके मैं सारियां चिंतावानू पैरा थले लतार छड़िया सी नहीं जान दी सा के ना थोड़े जहे सुखा ओले, उमर पार्दे दुखलू के होई ने किस्मत ने पल्टा खादा मैंनू तक्तों लाके जेल विच सुख दता, जद तैन्नू मिथो विछोड लेया, मेरा साब कुछ बरबाद हो गया ना जाना उहू किन्ना चर एस वैन विच पई रही, कदे फिर दल विच ओंदी, आज साड़े तेरा वरे हो गए ने, मिन्नू पुत्तर तो विच्छडेया उदों उहू नवा वरेया दा सी, ते हूण उहू बाईया वरेया तोंवी वड़ा चोटा हूंदा हू बड़ा सोना ते पोड़ा जिहा लागदा सी, पता नहीं हूण किस तरांदा लागदा होवेगा मैं उसनू छाती ना लावांगी, पर उस दा चान मुख नहीं वेख सकांगी हे तकदीर, तु मेरा साब कुष खो लेंदियों, पर अखा ना खूंदियों मैं अपने पुत्तर नू राज के वेख लेंदी, अजेवी रबदेकार किस गल्दा काटाए खबरे, मेरा गवाचिया पूरण मिल पवे, ता मेरे या नेतरा विचवी, इछरा मा वांग जोत आ जावे बहता नहीं, मेनू दो दिन वास्ते अखा मंगवियां मिल जान, ता मैं लालनू वेखन दी रीज लाल मा मा पुत्त दा मिलाव एहो जैया, कई गिंतियां गिंदी महराणी फरवरी अठारा सो काट विचकल कते पुझी, चीरी विचुनने मा पुत्त मिले, दोहा देया नेतरा विच्चों पाणी वेरेहा सी जिन्दा कुट कुट के कलेज़े दी आगनू छाती नाल लोंदी सी सहज सहज बाहीं टिलियां हुईया, हुंदलीव सिंग माता दे मोडे नाल बच्चेयां वांग लगा होया सी ते जिन्दा पुत्तर दी कांड ते होडी होडी हाथ फेर रही सी सहज सहज हाथ पुत्तर दे मोडे तक अपड़िया इस तो अगों ओहोस दे सरते हाथ फेर के कुछ वेखना चौंदी सी पर इस वेले उस दी हेक एनी तड़क रही सी के शायद सरते हाथ पॉंचन तो पहला ही ओदे दिल दी तड़कन बंध हो जावे उन्हें कई वार हाथ उता चुक्या ते फेर नीवा कार लेया आंत बड़ा करड़ा जेरा करके माने बच्चे दे सरते हाथ जा फेरिया रिज्जा ते मखना नाल पाड़े होए लमे लमे के सादा जुडा नाल बबा ता दुखिया दिया ताहा निकल गिया ओहो हटकोरे लेंदी बोली हे बुरी तकदीर तु मेरा सरताज खोया मेरा राजपाग खोया पवित्तर पुमी मेरा पंजाब खोलया ते आंत पराणा तो प्यारी सिख़्ी वी मेरे जद विच्चों खोलयी तु ए विना वेख सुखाईयों अज मेरे बांसदियां रगां विच्चों कल गी तर दे शहीद बच्चेयां दा लहू मुक गया इहे वाक ओदा सीना पाड़ के निकल रहे सान ओदा सारा सरीर थर थरा रहा सी ते रोंदी रोंदी हिच्की बज गई सी दलीप सिंग तो वेके सहारया ना गया ओ मा दे चरना ते डिगगा पुबी पुबी रो रहा सी मा ने चुक के फिर बच्चे नू गालना ला लिया पड़ांदी वाज विच दलीप सिंग बोलिया मा मैं तेरी उजडी दुनिया फिर नहीं वसा सकदा तेरा गवाच्या राजपाग फिर काइम नहीं कार सकदा पर तेरी कुल विच्चों गई सिखी फिर परताले आवांगा अरदास कारदा हां कि गुरु महराज मेरे इस परण नू तोड़न बोन दलीप सिंग दे इच्चया हिंदुस्तान दे पहाडां ते इह गर्मिया कटन दी सी पर जिंदा नू पहाडां ते जान दी आग्या ना मिली तेहो पुत्तर नालों एक मिंट वी विच्चडना नहीं सी चौंदी सो महराजा वी पहाडां ते ना गया महराजे ने अपनी मातानाल हिंदुस्तान वी चरैन दी इच्चया परगड कीती उसने चाया कि महराणी वास्ते कलकते दे बाहर कोई मकान बना दता जावे उसने सरकार कोड एहे वी बेंती कीती कि ओहो महराणी दे खोहे होए गयने वापस करे ते उस दे गुजारे वास्ते वाजब पैंशन देवे सरकार हिंद ते जिंदा सरकार हिंद अजेवी डादी सी के शायद महराणी किसे किसम दी बगावित करे इस वास्ते उस दा हिंदुस्तान वीच ओना सरकार परवान नहीं कर दी महराणी दी निजी जयदाद गैने ते हीरे जवाराद सरकार दे कबजे विचिसान ते सरकार ओहो हीरे जवाराद ताद तक वापस करनू तयार नहीं सी जाद तक महराणी आपने रिहाइश वासते हिंदोस्तान तों बाहर था ना चोन लवे गौर्मेंट लंका टापू उस वास्ते तजवीज कार दी सी बाकी गल रही पैंशन दी सरकार ने काट तो काट दो हजार ते वाद तो वाद तिन हजार सालाना महराणी नू देना मनिया ओवी एस शर्ट उते कि ओहो रिशियां दी तरती हिंदुस्तान नू छड़ के रावन दे मुल्क लंका विच कैद रहना परवान करे महराजे ने इह शर्ट ना मनिया ते महराणी नू नाल वलायत ले जान दा फैसला कार लिया महराजा ते सिख फोजां जो दो दलीट से इंकलकत्ते उत्रया होया सी कुछ सिख रजमिंटां चीन तों वापस आया पता लगण उते उना महराजे दा होटल के एर लिया ते अपने पुराने बादशा वास ते खुशी ते शर्ट परगट करन लगे पावे ओहो फोजी नेमा डिसिप्लन तों बाहर नहीं होए परोना दा जोश अथा सी इहे वे के लॉर्ड कैनिंग वाइस राए ने महराजे नू केहा कि हुने हिंदुस्तान चढ़के वलायत चला जाए सो पहले जहाज विच ही महराजा अपनी मा सने वलायत नू तुर्पेया उनने लौगे नू लिखिया कि मेरे नेडे तेडे ही महराणी वास ते किसे कारदा प्रबंद कार लवे हिंदुस्तान चढ़न लगिया सरकार ने महराणी दे कुछ गैने ते जवारात उसनों मोड़ दे महराणी कुछ देसी नोकर नोकराणिया वे नाल लै गई महराजे दा शेदा शिकार करन दा शौंक पूरा ना होया इस काम वास ते उहो जो नमे टांग दे कीमती हत्यार ले आया सी एमे बिकार गए इस वेले जिंदकौर दी अरोगता नश्ट हो चुकी सी उसते मसाला वांग बाल दे रोग ते शाही शान वाले नितर गरीब दे दीवे वांग सदा वास ते बुझ चुके सां चेरे पंजाव दा मन मोहन वाली खूब सूर्ती उस तो सदा वास ते दूर हो चुकी सी बुडापे ने समय तो पिला ही उनू राण लेया सी आज कोई वेक के यकीन नहीं का साकदा सी के एहे उहा जिंदा महराजा रंजी सिंग दी महभूबा है वलायत पुझे महराजा दलीप सिंग ते उस ती माता जुलाई 1808 विच वलायत पहुंचे महराणी वास ते नेडे ही लैनकास्टर गेट विच एक वखरा कार लेया गया सी पर उहो अपने पुत्तर नाल मुल ग्रेव कैसल विच ही रहन लगी इस तो पहला महराजा इसाई तर्म विच बड़ी शर्दा परगट कारदा सी उहो हर एतवार गिरजे जानदा हुंदा सी पर महराणी दे कोल आ जान करके उस दा इहे शौंक कुछ मठा पह गया महराणी ने हर गल विच महराजे ते अपना असर पोना शुरू करदता उस महराजे नोस दी पंजाब विच ली निजी जाइदाद प्राइविट प्रॉपर्टी बाबत वी जानू करवाया जस्दा जेकर पहलों पहल महराजा जुलाई अठारा सो कार्ट विच कारदा है पिछो महराजे ने लंडन दे अजाइब कार विचों निली किताब बलू बुक वचों वी रनजी सिंग दे बाधशा बननतों पहला दिया जागी रण दा पता किता जिन्दा दी विरोध दा लागन 14 सी कि जिन शती हो सके महराजे नू जिन्दा तो वक्रा किता जावे उन्हें महराजे नू कहा कि जिन्दा लाइट हॉल विच रहे ता चंगा है महराजी निय गोतर दता कि ओओ मेरे नाल मुल ग्रेव कैसल विच ही रैना चौनदी है मिठों विच्छड के उहो किते भी नहीं रहना चौंदी चारगस्त नू फेट्स ने लागन नू लिखिया कि जिंदा दा वलायत विच ओना साड़ी बदकिस्मती है महराणी दा सिख्या दा एहे असर होया कि महराजे दी सला हिंदुस्तान विच अपनी माता नाल रैंदी हो गई उसने अपनी इच्छड लेडी लॉगिन को परगट कीती लेडी लॉगिन ने चाट जनाल महराजे नू इस गल्लों वर्जिया ते लिखिया महराजे नू एस काम विच काली नहीं करनी चाहिदी सगोंती इरिजिनाल कुश्चर सोचना चाहिदा है हुन लॉगिन नू बड़ा फिकर बनेया उसने सर्चाल्स नू दसंबर 1880 विच चिठी लिखी जिस्ता पालसी जिननी छेती हो सके महराजे नू जिन्दा दे बुरे असर तो बचाया जावे महराणी वास्ते वक्रे कार विच रैंदा प्रबंद किता जावे ते महराजे दी उमर दा उस वास्ते होर साथ ही लब्या जावे महराजा हिंदुस्तान विच वसना चौंदा है ते उत्थे ही अपनी जागीर बनाउना चौंदा है हुन खास करमचारिया नू बड़ा फिकर होया कि छेती तो छेती महराजे नू जिन्दा तो वक्रा किता जावे सोडा जून अठारा सो बाट नू सब्स लिखदा है महराणी नू वापस हिंदुस्तान विच जान तो ना रोक्या जावे में नू डार है कि जिन्ना चिर महराजा उस दे बुरे असर थले रहेगा उह विगड़ता जाएगा लागिन ने कै कहा के महराजे नू मनालेया कि महराणी नू हिंदुस्तान पे इदिता जावे पर सरकार हिंद एह गल ना मनने लारंस ने लिखिया महराणी हिंदुस्तान विच्चों बाहर ही रहे ता चंगा है क्योंकि एथे आके उहो कोई होर पवाडा खला कार दवेगी जिन्दा वक्रेकार विच नाता जिन्दा दा अपने पुत्तर कोल रहना लागिन आदी नू सुखांदा सी ते ना सरकार हिंद उसनू हिंदुस्तान विच ओन दी आग्या देंदी सी कुश्चिर पिच्छों उसनू अबिंग्डन हाउस विच रहाइश दती गई आंत लौगिन ने मापुत नू विचोड के ही बस कीती हुन हफते विच एक दो वाग दलीप सिंग मानू मिलन जान्दा सी बहुत सारे अंग्रेज करमचारी चौंदे सान की महराजा सदा वलायत विच ही रहे इस दा खासकार नहें सी के महराजा जदो वी हिंद विच जावेगा सिखां दी हमदर्दी हासल कार लवेगा पर उसनों हमेशा लई इंगलेंड वासी बनान वासते पक्के जाल विच होन दी लोड सी अठारा सो कार्ट विच ओडर ओफ दी स्टार ओफ इंडिया कड़या गया तेहे खिताब महराजे नू दता गया उसनों इंगलेंड विच शेरी हक वी दते गया लोगे ने महराजे नूसला दती के ओओ वलायत विच ही रहे एथे किसे चंगे कराने विच विया करवा लवे एथे ही चंगी जागीर बनावे जो उसनों चंगा अमीर बना देवेगी नाल ही एही वी केहा की महाराजा इस किसम दी वसीयत कारदवे कि जे उस दी उलाद ना हुए ता उस दी जाइदाद विच्चों तज्जा हिस्सा उस दे पतीजे शिव देव सिंगनू मिले ते दो हिस्से सिखा विच इसाई मातदा पचार करंदे का मौँ हैदरुप ते अलवैडन अठारा सो बाट विच गौर्मेंट ने महाराजी ने जागीर खिरिदन वास्ते कुश रकम दती ते उसने गलाव सैस्टर शायर विच हैदरुप एस्टेट एक लक पचासी हजार पॉंड तों खरीद ले जिस विले उसने आप जाके हो थां वेखी ता हो वसंदे लाइक नहीं सी सो सरकार दी मनजूरी नाल अठारा सो त्रेंट विच ओह जागीर वेच के सफोक विच अलवेडन स्टेट खरीद लेई जिस दा कबजा उसने 29 स्टमबर नो लेया जिन्दा दा आंत समा निपाल विच ही महराणी दी अरोगता विगड गई सी वलायत विच वी ओहो अच्छी ना होई सगो कमजोरी वादी ही गई आंत ओहो दे नेडे आगया जिस दी उडीक विचारी दुखिया जिन्दा चेर्तों का रही सी दलीप सिंग ने बड़ा इलाज करवाया पर कोई फर्क ना पया हुन जिन्द कोर कुश पला दी परोणी सी ओदा स्वास रुक रुक के चालदा सी दलीप सिंग उस दी छाती ते लेट जानदा ते बच्चिया वाँ गरोन लग पेंदा अपने देश ते अपने साका सबंदियां तो विच्चड़या होया महराजा पर देश विच इकला हो रहा जापदा सी वुजन तो पहलना दीवे दी लो जरा चम कौंदी है ऐसे तरह मरन तो पहलना जिन्दा दी सुर्थ जरा ठीक होई तो उन्हे कुट के पुतर नो हिकना ला लेया इन्ना नेडे हुंदियां होया वी दलीप सिंग उन्हों सैंकडे कोहां दी विथ पाई जा रहा नजर आ रहा सी ओ अपने स्रीज दी सारी शक्ती कठी करके हुडी हुडी बोली दलीप तू नहीं जानदा कि तेरे बारे मेरे दल विच किनिया को रीजा सान पर हाए तकदीर ने समय तो पहला ही सब कुछ नश्ट कर दता तू मेरियां सारियां सद्रा पूरियां नहीं कार सकेंगा पर एक अर्दास जरूर मान लें मेरी अर्थी एहे पंज सेर मिटी पंजाब दी मानत है इसनू उपरी मिटी विच ना मिलन दई जद मेरे सवास पूरे हो जान मेरी लोथ नू एथों चुक लई पंजाब खास कर लहौर विच पहुंच जाएं ते मेरा सर मेरे सर ताज दे चरना ते तर्दमी उस वेले मेरी रूप बदल बणके असमान थे चा रही होवेगी ते मेरिया रीजा हंजू बणके अपने शिरिप पंजाब दी समात थे वासरियां होन गिया इक गल होर चेते रखीं मैं विख्या है कि मरन तो पिछों मरतक दियां अखां बांद कार देंदे हां ते नैना विच आए दो हंजू जीवन दी आखरी निशानी तरती ते टै के मिट जाया कार देने पर मेरे नाड एहे अनर्थ ना करीं मता मेरे मोई दे हंजू बगानिया दी तरती ते टै के उस निर्दई अग्गे फरियाद कार दे होन जिसने सारी उमर मेरे नादन साफ नहीं कीता एहे मेरी आखरी पेटा मेरे महराजे वास्ते ले जान जिन्दा स्वर्गवास अंत पेली अगस्त अठारा सुत्रेंट नू जिन्द कौर दे स्वास कैंजिंटन विच अबिंग्डन हाउस अंदर पूरे होई विचारी दी सारी उमर किस तरह गुज़ि दिन कटा फरियाद में और रात जारी में कटी उमर कटने को कटी पर है खवारी में कटी जिन्दा दी दुखी जन्दगी दा आंत हो गया इस गालदी लौगी नूवी तार दती गई उह सने परवार पुज़ा पर जिसने सुनेया मातम वास्ते आया जिन्ने हिंदुस्तानी नेड़े दूर सान सुनके जिन्दा दे सोग विच हाजर होई जिननाचे सरकारवलों पंजाब विचल जान दी आग्याना मिली उननाचे रवास ते जिन्दा दी अर्थी एक कबरस्तान विच रखी गई इस तो दो महिने पिछों 18 अक्तूबर 1839 लौगिन वी मार गया दिलीव सिंग दे दिल ते इना दोहा मोतां दा बड़ा असर होया फैलिक्स टॉव विच लौगिन दी कबर बनवाई गई लौगिन दे बच्चेयां दी महाराजा 1883 तक जिन्नाचे रवलायत विच रहा माइक सहायता वी कारदा रहा हुन बाकी सी जिन्दा दी आखरी खाहश ससकार शेरे पंजाब दी समाद कोल करना पूरी करनी महाराजे दे अनेका वार गॉर्मेंट दा बूहा खड़कौन दे इनी ही आग्या मिली को महाराजे अपणी माता दी अर्थी हिंदोस्तान विच बंबई दे नेड़े लिजाके ससकार का सकदा है पंजाब विच जाँ पंजाब दे नेड़े नहीं जा सकदा इन्नी आग्या वी किते छे महिने पिछों मिली जिन्दा दा ससकार दलीप सिंग जिन्द कौर दी अर्थी लेके अठारा सो चौंट विच बंबई उत्रया इत्थो अग्ये दर्या नर्बदा दे कंडे पुझा उस पवित्र पानी दे कंडे उते चिखा बनाई गई ते महराणी दा सरीर अगनी दी पेटा कीता गया अपने सर ताज शेर प्ञजाब दे चरणा विच पॉंचन दी ओधी मांन दी मानविच ही रही किंदेहं दुनिया ते आके कदे कोई कुछ लेके नहीं गया पर जिंदा दी आतमा सच्ची दरगान उजां दी होई विकैर रही सी सौधा जहां से आके कोई कुष्णा ले गया जाती हूँ एक मैं ही दिल में आर्जू लिए लाटा चिखा विच्चों उच्चियां उठरेंगा सान उना दा पर्तो वाग दे पानी विच पैके दूनियां बाल रहा सी महराजा माता दे चरना विच खलोता होंके पार रहा सी ओदे अंदर दी लगी ठंडियां आही तों परगठ हो रही सी ओदे बाल दे हंजू द्रिया विच डिख दे ता पानी दी छाती ते वी छाले पादन दे क्या आग की चिंगारियां सीने में भरी हैं जो आंसू मेरी आग से गिरता है शरर है जिंदा दियां हसरता वांग ओदा सिवावी बाल के ठंडा हो गया महराजा उस दी पबूती द्रिया विच परवा के वापस मुड़ पया दुखिये मापुत अज सदा वास्ते विचड़ गए होन महराजे नू चार चुफेरे इकल पासन लगगा बंबई तो जहास चड़के उह वलायत नू तुर्पया दलीप सिंग एहे ची रोकना फैसला कर चुका सी किसे अमीर ते उच्चे कराने दी लड़की नाल व्यार नहीं करावागा उसनू पासदा सी के उसना ओन वाला जीवन सुख विच नहीं गुजरेगा क्योंकि गौर्मेंट उस नाल इंसाफ नहीं करेगी सुसनू जीवन साथन ओहो चाहिदी सी जो दुखा विच वी ओधी पाई वाल रहे सकंदरिया बंबई तो वापस मुर्दा होया ओहो मिसर विच सकंदरिया ऐलेक्जैंडरिया उतरिया सैर कार्दिया ओने मिस बंबा नू वेखिया ता मोहत हो गया दिल ने फैसला किता कि यहीं मेरी जंदगी विच शान्ती पैदा करेगी बंबा मूलर नाल महराजे दा विया साथ जून अठारा सो चौन्ट नू महराजे ने बंबा मूलर नाल सकंदरिया विच विच विया करवा ले महराजे ने एक वार पहिलना विच विच वेख्या सी उस दे पिता दे कार विच ही व्यादी रसम अदा होई ते बंबा मूलर महराणी बनी ओहो 15-16 साल दी बहुत रूप वती ते होडे स्रीर वाली सी ओहो सर्फ अर्भी बोली जान्दी सी सो कुज चर वास्ते महराजे ने एक दो पाशिया इंटरप्रेटर राख लेए महराजा नवी महराणी ने लेके अपने कार अल वैडन विच पुजा महराणी ने अंग्रेजी पडौन वास्ते एक उस्तानी राख लाई कुश चर महराजा आप वी पडौनदा सी महराणी बड़ी शांत सुबा ते हौंसले वाली सी कुश्चर पिछों मलका विक्टोरिया ने महराजे ते महराणी नो शाही महल विचे साद के बड़ा आदर कीता उलाद महराजे देकार तिन लड़के शहजादा विक्टर दलीप सिंग शहजादा फ्रेडरिक दलीप सिंग ते शहजादा एडवर्ड दलीप सिंग ते के लड़की मिस बंबा दलीप सिंग महराणी बंबा मुलर विक्टों हुई ते दो लड़कियां सोफिया दलीप सिंग ते कैथेराइं दलीप सिंग दूसरी शादी विक्टों हुई इस देनाल ही आज जैसी इहे किताब पन्ना नंबर 113 तक ही पढ़ांगे इजाज़त देओ वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की फतेश